हेलो फ्रेंग्स आज हम करते हैं सर्वेंग सर्वेंग के अंदर चैप्टर फर्स्ट इंट्रोडक्शन और इंट्रोडक्शन चैप्टर का टोपिक करेंगे आज हम इंस्ट्रूमेंट यूज़्ट फोर टेकिंग मिजर्मेंट यानि कि आज हम जानेंगे कि जब हम सर्वेइंग के वक्त मेजर्मेंट करते हैं तो उस वक्त हम किस किस तरह के इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं ठीक है तो हम चलते हैं आगे टोपिक पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहूँगा जैसे आपको पता है कि किसी मनिश्य को जीवन या जीवित रहने के लिए सास के वसकता होती है उसी तरह सर्वेइंग में भी इंस्ट्रूमेंट की उतनी ही जरूरत होती है यानि कि इंस्ट्रूमेंट के बिना सर्वेइंग नहीं हो सकती है ठीक है? ओके, अब हम चलते हैं आगे यह कहता है कि जो इंस्टुमेंट है उसका हम कोमनली प्रियोग करते हैं मेजरमेंट लेने के लिए टेकिंग, सर्वेंग मेजरमेंट और वो मेजरमेंट कोन-कोन सी है वो सभी नीचे लिखी हुई है तो आईए हम उन मेजरमेंट को पढ़ते हैं कि कितने तरह तरह की मेजरमेंट है और उन्हें नापने के लिए हमें कोन-कोन से इंस्टुमेंट की अब सकता पढ़ती है पर्स पॉइंट क्या कहता है इंस्ट्रुमेंट यूज़्ट फोर रेंजिंग एंड लेंग आउट सर्वे लाइन यानि कि ये लाइन कहती है कि जो इंस्ट्रुमेंट है उसका हम प्रियोग करते हैं रेंजिंग के लिए रेंजिंग आफ सर्वे लाइन या फिर लेंग आउट आफ सर्वे लाइन यानि कि सर्वे लाइन को रेंजिंग करने के लिए या सर्वे लाइन को ले आइन आउट करने के लिए तो हमें अब ये देखना है कि जब हम रेंजिंग कर रहे हैं सर्वे लाइन की या कोई लेंग आउट कर रहे हैं सर्वेंग लाइन का तो उसके अंदर इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज होगा तो उसके अंदर इंस्ट्रूमेंट यूज होता है रैंजिंग रोड लाइन रैंजर क्रोस स्टाफ और टेकल स्क्वेर यानि कि ये वो इंस्ट्रूमेंट है जिनकी मदद से हम रेंजिंग कर सकते हैं सर्वेंग लाइन की और लेंग आउट कर सकते हैं सर्वेंग लाइन को यानि कि वो इंस्ट्रूमेंट जिनका हम प्रियोग करते हैं यानि कि डारेक्ट लेंथ निकालने के लिए अगर हमें एक डारेक्ट लेंथ निकालनी हो तो हम किस इंस्ट्रूमेंट का प्रियोग करते हैं तो वो इंस्ट्रूमेंट है हमारा चेंड, टेप और स्टील बेंड यानि कि चेंड, टेप और स्टील बेंड से हम डारेक्ट लेंथ डेटर्माइन कर सकते हैं आप इंस्ट्रूमेंट उस्टोर मेजर्मेंट ओप लेंध इंडारेक्ली यह यह लाइन कहती है कि हम इंस्ट्रूमेंट इसकर एक सब्सक्राइश करने के लिए डार इंडारेक्ली लेंध्युक्यूरान खुर्ण इसके अंदर थी डारेक्ट्ली लेंथ और नीचे क्या है इंडारेक्ट्ली लेंथ तो इसने बताया गया है कि अगर हमें इंडारेक्ट्ली लेंथ ग्याद करनी हो तो हम किस इंस्ट्रुमेंट के द्वारा ग्याद करेंगे तो वो इंस्ट्रुमेंट है हमारे टेपो, मीटर and सबस्टेंस, बाग यानि कि इनकी मदद से हम indirectly length find कर सकते हैं अब चलते हैं next point पे next point कहता है instrument used for determining direction of flying such as prismatic compass box accent theodolite ये line कहती है कि instrument का हम प्रियोग किस instrument का हम प्रियोग करते हैं determine करने के लिए क्या क्या determine करना है हमको direction of flying यानि कि आप से कोई बोले कि आपको direction of flying determine करनी है उसके लिए instrument लेकिया ये तो आप कौन से इंस्ट्रूमेंट लेकिया हैंगे compass प्रिजमेटिक कमपास box extent और थडोलाइट तो आप इन इंस्ट्रूमेंट का यूज कर सकते हैं direction of flying determine करने के लिए नेक्स पाइट अपॉइंट इंस्ट्रूमेंट यूज्ट फोर मेजरिंग स्लोप एंड हाइट सच आज अज क्लीनोमीटर लेवल एसेक्टर यह लाइन कहती हैं कि हम किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करें किस इंस्टूमेंट का यूज़ करें जब हमें मेजर करनी है क्या मेजर करनी है हमें स्लोप मेजर करने है या फिर हाइट मेजर करनी है तो आप से कोई बोले कि आप इस बिल्डिंग की हाइट मेजर करें या फिर यहां से इस पॉइंट से उस पॉइंट तक क्या slope है वो ग्याद करें तो आप किस instrument का use करेंगे आप करेंगे क्लीरो मीटर का end level का ठीक है next point क्या है next point कहता है instrument used for surveying and floating simultaneously such as plain table यह कहता है वो instrument जिसका हम प्रियोप करते है surveying के अंदर floating के लिए यानि की हम जब survey कर रहे हैं किसी भी हिली एरिया का तो उसको हम draw करते हैं plot करते हैं paper पे तो plot करते हैं उससे में किस device का use करेंगे हम तो वो होगी हमारी plain table ओके अब चलते हैं next point seven instrument used for surveying by photographic means such as photo तो ये लाइन बोलती है वो instrument जिसका हम प्रियोप करते हैं photographic surveying के लिए तो उसके अंदर कौन सा instrument यूज होता है तो उसके अंदर यूज होता है photo तो हमने ये पढ़ा कि कौन कौन से instrument क्या क्या मेजर करने के लिए प्रियोग में आते हैं और हमें यही सारे instrument याद रखने हैं कि ये instrument कैसे दिखते हैं ये instrument काम क्या करते हैं और इन्हीं instrumentों के अधार पर हम आगे surveying करेंगे थैंक्स फो वाचिं इस वीडियो और दोंगे लागे शेयर और सबस्क्राइब झाल